पाज बोलता तो बहुत है लेकिन ज़्यादा हो जाए तक उड़ नहीं सकता बास बोलता बहुत कम है लेकिन सबसे उचाई पर उड़ता है और बाकी बंच्छों का राजा होता है एक बास आज मैं आपको पाँच इसे पॉइंट्स बताऊँगा जो कि हर इंसान को बास से सीखना चाहिए और लाइफ की बहुत बड़ी लर्निंग है इन पाँच पॉइंट्स में पहला लेसंद इगल फ्लाई अलोर बास अकेले उड़ता है और बाकी बंच्छों के मुकाबले सबसे उचाई पर उड़ता है बास अकेले उड़ेगा लेकिन कभी भी चिडिया और छोटे बंच्छों साथ नहीं उड़ेगा बास हमेशे है तो बास के साथ उड़ता है या पिर अकेला होता है और इस समय ये सीग मिलती कि छोटी सोच वाले लोगों से हमेशा दूर रहें और अकेले रहूं कि यहीं वो समय है जब खुद को जानने का असली मौका मिलता है दूसरा लेसंद पास का विजन बहुत जादा क्लियर होता है और बहुत जादा स्ट्रोंग हो पाज अपने शिकार को पांच किलिमेटर दूर से देख लेता है और जब एक बार उस अपना लक्ष दिख जाता है तो उसके बाद चाहे रास्ते में कितनी भी मुश्किले क्यों ना आए वो अपने लक्ष को हसिल करके ही दम लेता है इस से भी बहुत बढ़ी सीग मिलती है कि अपना विजन क्लियर रखो और उसे हासिल करने में फिर चाहे कितनी भी मुश्किले क्यों ना आए पीछे मत अटो उस पाज की तरह तीस्ता लेसल पाज कभी भी मरे वे जानवरों को नहीं खाता है वो हमेशा जिंदा शिकार करता है और इस से हमें ये सीग मिलती है कि ज भी सब्सक्amtयों मत दो और अपने आने वाली टाजी फ्रेश इन्दगी पर ध्यान लगाँ अपने पास्थ की फुरानी यादे जो तुमें तंग करती है उन्हें वहीं रहने तो जहां पर उसकी जगह है और तुम्हारे पास्ट की जगह है तुम्हारे पास्ट में उसे वर्तेमान में जगह मत तो क्योंकि एक बार अगर तुम्हारा पास्ट तुम्हारे प्रेज़न में आ गया तो तुम्हारा पास्ट तुम्हें कभी प्रेज़न में नहीं रहने लेगा बास्ते में तुम्हाने साथ कितना भी बुरा क्यों न हुआ हो वो सब याते हैं वो सब थोड़ से मर चुके हैं और उस बाज की तरह बनो जो कभी भी मरी हुई चीज़ों को नहीं खाता चोथा लेजर जब आंदी तुफ़ान आते हैं तो बाज बहुत ज़दा एक्साइटेड हो जाता है जब बारिश होती है तो सारे पंची चिपकर वेड़ जाते है लेकिन बास को बड़ा मज़ाता है जब तेज होई चलती है तो बाज उन होईं के सारे और तेजी से उपर के और उड़ता है और उपर उड़ते उड़ते इतना उपर उड़ जाता है कि बादोलों से भी उपर पहुँच जाता है और जिस जिन तुमने अउस्वरों को पेचान लिया तो सारी मुश्किले तुम्हारे नीचे होगी और तुम उन मुश्किलों के ऊपर होंगे फिफ्ट लेसंड बाज अपने गोस्लों में से सौफ्ट डिकास्त को हमेशा निकाल देता है ताकि बाज का जो बच्चा होता है व क्योंकि अगर वो गोस्ले में कमफर्टेबल हो गया तो वहीं रहना पसंद करेगा लेकिन बाज ऐसा कभी होने नहीं देता बाज एक पंच्ची है और उसे भी ये बात पता है कि there is no growth in